दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मटका BOLLYWOOD यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिल सके BOLLYWOOD से जुड़ी हर खबर सबसे पहले।
दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको अभिनेता धर्मेंद्र की 9 जनवरी 1970 में रिलीज हुई फिल्म शराफत और राजेश खन्ना की 31 जुलाई 1970 में रिलीज हुई फिल्म सफ़र के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं सफ़र फिल्म के बारे में। दोस्तों अगर हम सफ़र फिल्म की बात करें तो ये फिल्म 1970 में रिलीज़ हुई थी और ये एक फैमिली म्यूजिकल रोमांस से भरपूर फिल्म थी। इस फिल्म को आसिफ सेन ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में राजेश खन्ना, फिरोज खान और शर्मिला टैगोर थे। अगर हम इस फिल्म के total world wide box office collection की बात करें तो तीन करोड़ रुपए था। इस फिल्म ने इंडिया में तकरीबन एक करोड़ साठ लाख रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था और सफ़र फिल्म को बनाने में अस्सी लाख रुपए खर्च हुए थे और ये फिल्म हिट साबित हुई थी। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं शराफत फिल्म के बारे में। दोस्तों अगर हम शराफत फिल्म की बात करें तो ये फिल्म भी 1970 में रिलीज हुई थी और ये एक ड्रामा फैमिली रोमांस से भरपूर फिल्म थी। इस फिल्म को भी आसिफ सेन ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में धर्मेंद्र, अशोक कुमार और हेमा मालिनी थे। अगर हम इस फिल्म के total world wide box office collection की बात करें तो तीन करोड़ रुपए था। इस फिल्म ने इंडिया में तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था और शराफत फिल्म को बनाने में पिचासी लाख रुपए खर्च हुए थे और ये भी एक हिट फिल्म साबित हुई थी। तो दोस्तों आपको इन दोनों फिल्मों में कौन सी फिल्म ज़्यादा पसंद आई थी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.